हेलो दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, यूपी शिक्षक भर्ती परीक्षा का पैटर्न बदला। जी हाँ दोस्तों, बहुत बड़ा बदलाव हुआ है, बड़ा बदलाव हुआ है दोस्तों। शिक्षक भर्ती परीक्षा का पैटर्न बदलेगा। पैटर्न में क्या क्या चेंजेस जो हुए आपके एग्जाम में उसके बारे में बात करेंगे दोस्तों। शिक्षक भर्ती परीक्षा का पैटर्न बदलेगा। अड़सठ हजार पाँच सौ शिक्षक भर्ती की लिखित परीक्षा अब नए पैटर्न पर होगी। इनमें इनमें देखिए दोस्तों क्या चेंज हुआ है उसकी बात कर लें तो इसमें अति लघुत्तरीय की जगह बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे और अन्य परीक्षाओं की तरह इसमें भी ओएमआर सीट दी जाएगी। लिखित परीक्षा 6 जनवरी 2019 को होनी है। अड़सठ हजार पाँच सौ शिक्षक भर्ती की पहली लिखित परीक्षा से सबक लेते हुए इस बार पैटर्न बदला जा रहा है। पैटर्न बदलने की मुख्य वजह मानवीय हस्तक्षेप को खत्म करना है। ओएमआर सीट कंप्यूटराइज तरीके से चेक होगी, वहीं इसमें काम जल्दी खत्म होगा। इस भर्ती की लिखित परीक्षा 11 से पच, जो लिखित परीक्षा के लिए जो रजिस्ट्रेशन है, पंजीकरण जो है 11 से 25 दिसंबर तक पंजीकरण होगा। इसके बाद 6 जनवरी को इसकी लिखित परीक्षा का आयोजन होगा। 18 नवंबर को होने वाली टीटी में सफल अभ्यर्थी ही इसमें भाग ले सकेंगे। लिखित परीक्षा में सफल अभ्यर्थी ही इस प्रक्रिया में हिस्सा ले सकेंगे। दरअसल जो परीक्षा हुई है इसके बारे में बताया गया है। यहाँ से अगर आप देखेंगे दोस्तों तो आपको पता चल जाएगा कि क्यों इस परीक्षा से अति लघुत्तरीय प्रश्न जो है इनको हटाया जा रहा है। इस परीक्षा में अति लघुत्तरीय प्रश्न पूछे गए और इन्हें शिक्षकों से जांच करवाया गया। एक तो इनमें जरूरत से ज्यादा समय लगा, दूसरे इसमें कई तरह की गलतियां भी उजागर हुई। नंबरों के हेरफेर, फेल अभ्यर्थी को पास और पास अभ्यर्थी को फेल करने के मामले भी सामने आए। अब सरकार पुनः मूल्यांकन के लिए आवेदन ले चुकी है। लगभग तीस हजार अभ्यर्थियों ने पुनर्मूल्यांकन के लिए आवेदन किया। अनुमान के मुताबिक तीस हजार सात सौ इक्यावन अभ्यर्थी अभ्यर्थियों की कॉपी जांचने में दस दिन का समय लगेगा। देखिए दोस्तों, मेन जो आपके एग्जाम में चेंजेस, अगर आप आगे और भी चीजें लिखी थी तो जो मेन जो एग्जाम में चेंज हुआ है वो आपका अति लघुत्तरीय जो प्रश्न है उसको हटाकर बहुविकल्पी यानी कि जो ऑप्शन वाला होता है वैसे क्वेश्चन आ जाएंगे और ओएमआर सीट आपको दिया जाएगा। ठीक है, तो देखिए दोस्तों ये कुछ चेंजेस हुए हैं, पैटर्न जो है वो चेंज हुआ है यूपी शिक्षक भर्ती जो परीक्षा आपकी होने वाली है उसके लिए। तो आशा करते हैं दोस्तों आप सभी लोगों को हमारा वीडियो, हमारे प्रयास आपको पसंद आया होगा। तो अधिक से अधिक वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। साथ ही साथ अगर आपने Dekho Sikho Study इस यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड का बटन है सब्सक्राइब और बगल में बेल आइकन है दोस्तों, Dekho Sikho Study को जरूर जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें जिससे आने वाले सभी वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहें। जाते जाते वीडियो लाइक शेयर कर दीजिएगा, अपने सुझाव सजेशन कमेंट बॉक्स में जरूर जरूर लिखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।